हाँ भाई, तो इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी अपन ने पढ़ ली, time of flight अपन ने पढ़ ली, हाइट पढ़ लिया, सब पढ़ लिया। अब मान लो कि ये जो projectile है, अपन ने कुछ सवाल भी अपन करेंगे उस पर। अब मान लो कि अपन बहुत बेसिक बेसिक पढ़ा रहा हूँ भैया, मैं टफ नहीं पढ़ा रहा हूँ, बिल्कुल projectile बिल्कुल बेसिक सा, बिल्कुल चलो भाई अच्छी बात है। अब अपन ने जो बात करी, अब अपन बात करें कि मान लीजिए अपन projectile टावर से फेंके। projectile मतलब अपना जो अभी तक अपन जो कहानी पढ़ रहे थे उसमें अपन कहाँ पर फेंक रहे थे, ग्राउंड से फेंक रहे थे और ग्राउंड पे मिल रहा था। बेसिक बात अगर सोचो तो अगर u और acceleration और u के बीच में अगर कुछ एंगल है तो पाथ तो पैराबोलिक होगा, ये बात हमें समझ में आ गई थी, है ना। अब ये अगर मान लीजिए कि मैं ऐसे फेंकूं पत्थर और मैं टावर पे खड़ा हूं, तब भी जाएगा तो projectile ही, पर अब ये ग्राउंड टू ग्राउंड projectile नहीं कहलाया जो आपने अभी तक पढ़ा, अब ये टावर वाला projectile कहलाया। तो इसमें सबसे बेसिक केस क्या है कि भाई हम किसी टावर पे खड़े हो जाएं और टावर पे खड़े होकर, हम टावर पे खड़े होकर अगर अपने पत्थर को या अपनी बॉल को या किसी भी चीज को, या फिर सुंदर कन्या है तो एक गमला फेंके बालक पर, वो अगर ऐसे फेंके सीधा टावर से तो वो कहाँ गिरेगा, कितनी रफ्तार से गिरेगा, क्या होगा, उस पर चर्चा करी जा सकती है डिटेल में, उसमें बहुत सारे सवाल बनाए जा सकते हैं। उसकी बेसिक स्टडी को अपन करते हैं, आइए देखते हैं। ओके चल जा भाई, चल जा भाई, ओ हो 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 लो भाई, ये देखो ये चला। ओके ऐसे फेंकी बॉल भाई, मान लो एच हाइट से फेंकी अपन ने, अच्छा सीधी फेंकी मान लो यू रफ्तार से, कितनी रफ्तार से, यू रफ्तार से। ओके अब एक बात हमेशा याद रखो कि जहां से फेंको उसे ओरिजिन ले लिया करो, बिल्कुल ले लिया साहब। तो एक बात अच्छे से समझो, इसको हमेशा दो हिस्सों में तोड़ देना चाहिए, जहां से फेंको उसे ओरिजिन ले लो, horizontal डायरेक्शन को एक्स ले लो, वर्टिकल डायरेक्शन को वाई ले लो। बिल्कुल बेसिक जो अपन दो हिस्सों में तोड़कर अभी तक जो अपने को ज्ञान आता है वन डी को, वैसे अपन उसको करते हैं। मुझे एक बात बताइए, इनिशियल रफ्तार एक्स में कितनी है? सर you है। Acceleration इन एक्स कितना है? सर जीरो है। इनिशियल रफ्तार इन वाई डायरेक्शन कितनी है? सर जीरो है। ऐसा नहीं है अभी जो मैंने सबसे आसान केस लिया है, क्या मैंने उसमें, ध्यान सुनना, क्या मैंने उसमें इनिशियल रफ्तार y में जीरो ले ली, पर वो ले भी तो सकता था। सोच अगर पत्थर को ऊपर फेंकता तो क्या कुछ यू वाई होती, नीचे फेंकता ऐसे टेढ़ा ट्र, तो क्या इनिशियल रफ्तार y में भी कुछ होती नेगेटिव डायरेक्शन में? हाँ सर, पर इस सबसे स्पेशल केस में यू वाई कितना है? जीरो। अरे कितना है? जीरो। ओके सर, अच्छा इनिशियल रफ्तार in x u, initial acceleration in x zero, x में तो कोई acceleration होता ही नहीं है। वाई में इनिशियल रफ्तार सर जीरो, क्योंकि हमने सीधा फेंका है। अरे हाँ सर, बात तो आपकी बिल्कुल सही है। Acceleration इन वाई सर ये तो माइनस जी है भैया, acceleration ड्यू टू ग्रेविटी आ गई ना। हाँ सर, वाई में तो acceleration माइनस जी है क्योंकि हम जहां से फेंकते हैं उसे ओरिजिन लेते हैं, ऊपर वाली डायरेक्शन को अपन पॉजिटिव लेते हैं। क्या लेते हैं? पॉजिटिव। ओके सर, बात तो आपकी सही है, u x equal to u, ये कहानी तो सही है सर, बिल्कुल ये अपने को समझ में आ गया सर। ओके अब देखो ध्यान से, बिल्कुल बेसिक वन डी की तरह करेंगे। वाई में देखो, वाई डायरेक्शन में, ओ हो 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 हो, मुझे बताओ वाई डायरेक्शन में जब तुम ग्राउंड से टकराएगी बॉल, जब बॉल ग्राउंड से टकराएगी ऐसे जाएगी, हाँ सर जाएगी तो projectile ही। हाँ सर बात तो सर आपकी सही है। अगर वाई डायरेक्शन में ध्यान से देखो तो ध्यान से सुनना, वाई डायरेक्शन में जब ग्राउंड से बॉल टकराएगी उस समय पर वाई का डिस्प्लेसमेंट क्या होगा? यहां पर जब यहां पर पहुंच जाओगे तो what is displacement in y, what is displacement in y from the origin point? Sir minus h. Minus क्यों? नीचे है। What is displacement in x? Sir r, जिसे अपन range बोलेंगे। अरे हाँ सर, बात तो सर आपकी बिल्कुल सही है। तो y में डिस्प्लेसमेंट माइनस एच, ध्यान देना माइनस एच लिया है। अरे हाँ, displacement in x sir r। खैर अभी तो y की चर्चा करते हैं। तो y direction में डिस्प्लेसमेंट हुआ माइनस एच। ओ हो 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 हो, तो ध्यान से देखो क्या अपन लिख सकते हैं ये वाली इक्वेशन, s बराबर u t plus half of a t square, बिल्कुल लगा सकते हैं क्योंकि acceleration कांस्टेंट है। क्या y direction में इक्वेशन लगा सकते हैं? बिल्कुल लगा सकते हैं। लगाते हैं s y equal to u y t, t वो टाइम जितनी देर में आप नीचे आ गए, क्या इस टाइम टी को टी मान लें, टी क्या time of flight मान लें? अरे हाँ सर, तो क्यों ना ऐसे लिखें plus half of acceleration in y direction into t square. क्या वाई में इक्वेशन लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं सर, 110%। ठीक है लिखो भाई। वाई में displacement sir minus h, initial velocity in y sir zero sir, तो ये zero, acceleration in y direction sir minus g, तो minus g by two into t square. Minus ने माइनस को मार दिया, समझ में आया? माइनस की इंपॉर्टेंस है। T equal to under root two h by g. ओ हो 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 हो, बात तो सर आपकी बिल्कुल सही है, जोरदार है, मजेदार है। तुम ध्यान से देखो तो ये वो ही टाइम है जो क्या motion in one D, motion under gravity में u equal to zero लेकर अपना under root two h by g आया था। अरे वही तो होगा, क्योंकि जब बॉल को टावर से छोड़ते हैं तब भी टाइम क्या under root two h by g लगता था। अगर horizontal सीधी रफ्तार से फेंका तब भी यही लगेगा। अरे हाँ सर, सिमिलर सिचुएशन है वाई डायरेक्शन के लिए। तो वाई डायरेक्शन के लिए तो टावर वाला सवाल था जिसमें इनिशियल रफ्तार जीरो से छोड़ा था motion अंडर ग्रेविटी में। हाँ सर वही वाली सिचुएशन है ये। हाँ बात तो सर आपकी बिल्कुल सही है सर, जोरदार है सर, मजेदार है सर, शानदार है सर, जबरदस्त है सर, वाह वाह सर। अब क्या करें सर, कुछ मत करो, करते चलो, बढ़ते चलो, देखो रे भाई, सोचो रे भाई, वाह वाह रे भाई, ओके ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। टाइम आ गया sir under two H by G. कब? जब टावर से बॉल को सीधे फेंका। कैसे फेंका? सीधे। अरे हाँ सर, हाँ सर, बात तो सर सही है। अब देखो कोई आपसे रेंज पूछ ले, मुझे एक बात बताओ, इस आर को अगर एक्स डायरेक्शन में सोचें, एक्स डायरेक्शन में, ओके, एक्स डायरेक्शन में acceleration क्या है? जीरो, बिल्कुल सही। तो रेंज क्या लिखी जाएगी? रेंज लिखी जाएगी U X into T, time of flight. U X कितना? यू, तो U into T, time of flight कितनी? Under root two H by G. लो साहब रेंज आ गई। अरे हाँ सर, पूरी पीएचडी करा दूंगा इस पे, कुछ भी पूछो क्या है उसमें, अगर बात समझ में आती है तो। पहले तो जो बोला चमका, हाँ सर। क्या रेंज निकालनी आई? हाँ। क्या time of flight निकालनी आई? हाँ। क्या क्या पूछ सकता है, जो पूछा हमें सब आएगा। देखो कैसे, और देखो भाई, और देखो भाई। अब बाकी तो डेटा डालना है भैया, क्या डालना है? डेटा। बाकी सब नॉर्मल प्रोसीजर है। तुम ध्यान से देखो तो ये वाई डायरेक्शन में वही वाला सवाल है जो motion अंडर ग्रेविटी में टावर से इनिशियल रफ्तार से छोड़ा गया था। Okay sir, got your point sir, बात समझ आई सर। अब क्या करें, देखो भाई, समझ आ गया सर, अच्छा लग रहा है सर, गड़बड़ मत करो सर। मैं क्यों गड़बड़ करूंगा, तुम करोगे। चलो आ जाओ। अच्छा हाँ सर, सही लग रहा है, बढ़िया, शानदार, जानदार, जबरदस्त। अब क्या करें, अब क्या करें, अब क्या करें, कुछ मत करो, सुनो आगे देखो भाई, देखो भाई, देखो भाई, क्या करो, देखो भाई, चलो भाई ये हो गया। हाँ सर ये हो गया, अच्छी बात। अब देखो मान लीजिए कोई आपसे पूछ ले कि जब बॉल टकरा रही है तो वाई में रफ्तार क्या है, तो वी वाई निकाल लो, वी वाई ऐसे और we x ऐसे। क्या we x निकाल सकते हो? हाँ सर। We x में क्या है, we x क्या है, we x तो यू ही रहेगा। क्यों? अरे horizontal की रफ्तार तो चेंज ही नहीं होती, पर वी वाई तो आएगा। क्या वी वाई आएगा? U Y plus A Y T, U Y तो जीरो है, A Y minus G T under root two H by G, तो आया under root minus under root two G H. O हो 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 हो, रूट टू जी एच याद आ रहा है? ये बॉल भी जब टकराती थी तो रूट टू जी एच से ही टकराती थी। वाई की कहानी तो सेम है उस वाले सवाल से जिससे टावर में टकरा रहे थे। देखो ध्यान से देखो, अगर मैं टावर से बॉल को horizontal में फेंक रहा हूं, सवाल आपको और भी हो जाएंगे तो परेशान मत होना। अगर ऐसे horizontal से फेंक रहा हूं, क्या पूछ लेगा, time of flight आती है अंडर टू एच बाई, ऐसे समझो टावर से अगर horizontal फेंका ना तो भैया वाई डायरेक्शन में तो वही कहानी है जो motion अंडर ग्रेविटी में टावर पे से रफ्तार जीरो से छोड़ा गया था, वाई में तो वही कहानी है, और एक्स में रेंज को यू ले जाएगा। परेशान होने की, घबराने की, शर्माने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। अरे बोलो भाई, अरे सोचो भाई। हाँ सर, हाँ सर, सही लग रहा है सर, शानदार सर, जबरदस्त सर, वाह वाह सर। अब क्या करें सर? चलो भाई आगे चलो, चलते चलो, बढ़ते चलो, देखो रे भाई, सोचो रे भाई, ठीक भाई, हो गया हो गया हो गया हो गया, ये हो गया, ये हो गया। अच्छा अब क्या करें? लो भाई, और देख इसमें क्या क्या पूछ सकता है। वाई में रफ्तार पूछ ले, टकराते वक्त की रफ्तार पूछ ले, टकराते वक्त की रफ्तार वाई में रूट टू जी एच नीचे की तरफ। ओके, मैं तो कह रहा हूं कोई आपसे ये पूछ ले भाई, ध्यान देखो कैसे, ये कोई आपसे टकराते जो अपन ने पूछा हो तो अपन ने कर ही लिया। देख रेंज क्या क्या आ गई बता देता हूँ आपको। time of flight क्या हुई, under root two h by g. Okay, range क्या आई, u into under root two h by g. Okay, ध्यान से देखो तो इधर टकराते वक्त रफ्तार यू, इधर रफ्तार under root two g h. क्या ये भी समझ आया? हाँ, मैं तो कह रहा हूँ कोई आपसे एंगल वेंगल पूछ ले टकराते वक्त तो भी आप निकाल सकते हो ये एंगल। क्या टेन थीटा लिखा जाएगा u by under root two g h? बिल्कुल सही बात सर, पूछ ले तो बता देंगे, क्या पूछ लेगा। और देखो ऐसे यू से फेंका, कोई आपसे पूछ ले बताओ किसी भी टाइम टी पर, किसी भी टाइम टी पर बॉल कहाँ होगी, एट एनी टाइम टी। अरे इसमें कौन सी खास बात है, ध्यान से देखो तो ये हुआ एक्स, ये हुआ वाई। ओ हो हो हो, क्या y के लिए अगर अपन बोले तो क्या इस वाले समय पे जो कोऑर्डिनेट होंगे x कॉमा वाई वो आप लिख सकते हो। y की वैल्यू होगी minus half g t square. सोच के देखो मैंने डायरेक्ट क्यों लिखा, अरे वही S y equal to u y plus half of a y t square. किसी भी टाइम टी पे यू वाई तो जीरो ही था तो वाई आ गया। कोई एक्स पूछ ले तो एक्स की वैल्यू क्या है, एक्स के लिए तो सिंपल यू टी। लो भैया, ओ हो हो हो, मैं तो कह रहा हूं कोई इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी पूछ ले। अरे क्या पूछ सकता है भाई, कुछ भी पूछ, हमें कौन सी दिक्कत वाली बात है, हम तो पहले से अपना ग्राउंड टू ग्राउंड projectile समझ चुके हैं। अरे वही तो है, आधा है, ध्यान से देखो तो अगर मैं इसको उधर की तरफ पीछे से ग्राउंड से फेंकता तो ये जो टॉप मोस्ट पॉइंट पे पत्थर पहुंचता ना, वो वाली कहानी है। अरे हाँ, खैर अपन तो पीएचडी कर लेते हैं। इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी में क्या करते हैं, एक्स पता है, वाई पता है, टी एलिमिनेट कर दो। देखो टी की वैल्यू क्या है, एक्स बाई यू, तो y equal to minus half of g x square by u square. ओ हो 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 हो, तो पानी ढुलता हुआ पैराबोला आ गया, आया कि नहीं आया? ये लो भाई, कैसा आया, y equal to minus g by two u square x square. ये आ गई इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी। लो फिर से पैराबोला, पानी ढुलता हुआ, रटना नहीं है, समझो कहानी को। अगर मैंने projectile को ध्यान से सुनो horizontal में फेंका है, क्या कोई कुछ भी पूछ ले आप कर सकते हो। बहुत सारे सवाल मैं नहीं करा रहा हूं, वो आपको कराए जाएंगे। अरे हाँ ना बोलो भाई, हाँ सर, डीपीपी वर्कशीट, ये मैं आपको बेसिक बेसिक बातें बता रहा हूं बिल्कुल। हाँ सर, फील करा रहा हूं कि देख कहां से सवाल बन सकते, खूब बनाओ आप। मेरे को बोले मैं सौ सवाल बना दूंगा, उसमें कौन सी खास बात है। अरे यस और नो, हाँ कि ना? हाँ सर, बात तो आपकी बिल्कुल सही है, जोरदार है, मजेदार है, शानदार है, जबरदस्त है। अरे पक्का? लो भैया, तो टेन थीटा बराबर u by under root two g h. अच्छा लग रहा है, शानदार लग रहा है, जबरदस्त लग रहा है।
अब क्या करें? अरे अब क्या करें? कुछ मत करो, करते चलो, बढ़ते चलो, देखो रे भाई, सोचो रे भाई, वाह वाह रे भाई, ओके रे भाई, देखो रे भाई, सोचो रे भाई, ये रो रे भाई, ओके, अब देखो, अब देखो, अब देखो, अब क्या करें, अब क्या करें, लो भाई ये हो गया। और क्या पूछेगा इसमें, इसमें और क्या पूछेगा बताओ मेरे को, कुछ है ही नहीं इसमें पूछने जैसा, और सब बता दिया अपन ने। क्या ऐसा सवाल ग्राउंड टू, मैं आपसे ऐसे बोल दूं, ध्यान से सुनना, मान लीजिए मैं आपसे बोलूं कि ट्रू ट्रू ट्रू, मान लीजिए मैं आपसे बोलूं, ओए होए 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 होए, मान लो मैं आपसे बोलूं कि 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 क्या, ध्यान से सुन, मान लो मैं आपको बोलूं कि एक पार्टिकल को, ध्यान सुनना, एक पार्टिकल को 10 मीटर की हाइट के टावर से 20 मीटर पर सेकंड से फेंका, क्या आप सारी चीजें बता सकते हो? हाँ हाँ बिल्कुल बता सकते हैं सर, क्यों नहीं बता सकते sir? Time of flight under two H by G, height अगर 10 मीटर है तो रूट टू सेकंड आ गया। अरे हाँ हाँ हाँ, रेंज आ जाएगी सर, कौन सी खास बात है सर, सब आ जाएगा। बोलो आएगा कि नहीं आएगा? लो भाई पीएचडी है पूरी, है कि नहीं? मैं तो तुम्हें थोड़ी टफ पीएचडी करता हूँ। अब देखो इसमें टफ केस क्या होते हैं, दो केस टफ क्या हो सकते हैं, ध्यान सुनना। या तो मैं टावर से ऊपर फेंकूं टक, ऐसे सीधा नहीं फेंकूं, ऐसे फेंकूं ऊपर टक, या नीचे फेंक दूं टक, ऊपर वाला एक करा देता हूं, नीचे वाला खुद करना। अरे हाँ टफ केस हो गया। एक सवाल बनाता हूं अभी तो तुम्हारा अपने मतलब तुम्हारे लिए अपने मन से ही बना रहा हूं, घबराना नहीं, कुछ रटके नहीं आया हूं। देखो भाई आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, लो भाई ये कर लिया सबने, ये उतार लिया, हाँ सर, चलो भाई देखो भाई, लो भाई मान लीजिए एक सवाल बताता हूँ, देखो एक काम करो, मैं, मैं ही बनाता हूँ सवाल। देखो ये ऐसे, ये ऐसे, ठीक, ये टावर है, ओके, यहाँ से मान लीजिए अपन ने बॉल फेंकी ऐसे, ठीक है, मान लेते हैं 45 डिग्री पे, ठीक है, रफ्तार मान लेते हैं ten root two metre per second, ठीक है, ऊपर फेंकी तो पहले देखो क्या projectile ऐसे जाएगा। अरे हाँ सर जाएगा तो ऐसे ही सर, 110%। बोलो जाएगा कि नहीं जाएगा? बिल्कुल जाएगा सर, कंफर्म, पक्के से। अब देखो मैं इसकी हाइट लेता हूँ, थोड़ा अच्छा डेटा लूँ क्या, एक मिनट रुक जाओ, ऐसे ऐसे ऐसे, ये हाइट कितनी लूँ कि आसान आंसर है, रुक जाओ एक मिनट, ओ हो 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 हो, 40 ले लेता हूँ, आसान आंसर आना चाहिए। ध्यान सुनना सवाल, तुम्हारे सामने सवाल बना रहा हूं, एक्स और वाई में अलग अलग तोड़ेंगे और सवाल कर डालेंगे, देखना अभी ये टफ सवाल हो गया। लो भाई एक एग्जाम्पल, ओहो, अब कुछ बेसिक रूल्स को याद रखेंगे, सर ने क्या बोला था ध्यान से सुनना। एक्स को अलग रखो, एक्स डायरेक्शन, जहां से फेंको उसे क्या लें, ओरिजिन, मिलके करेंगे। लो भाई टफ सवाल हो गया, ऊपर फेंकने वाला। अच्छा एक्स डायरेक्शन को देखो भाई और वाई डायरेक्शन को, दोनों को अलग अलग करते हैं और मिलके करते हैं। डेटा समझ में आ रहा है सबको? फिर से लिख रहा हूं देखो, ये है ten root two metre per second.
ओके, 45 डिग्री पे 40 मीटर के टावर से ऊपर बॉल फेंकी गई, बताइए क्या होगा? ओके सर बता देंगे सर, ऐसी कौन सा परेशान क्यों हो रहे हो? देखो भाई आ जाओ भाई, एक्स डायरेक्शन सब लोग मेरे साथ साथ देंगे, मैं करा दूंगा, फिर आपको अपने आप फील आ जाएगी, अच्छा हाँ यार ये तो हम सब कर सकते हैं। ध्यान से देखो। और वाई डायरेक्शन, मुझे बताओ एक्स डायरेक्शन में रफ्तार कितनी है इनिशियल, बोलो। जहां से फेंकते हैं उसे ओरिजिन लेते हैं, ऐसे एक्स लेते हैं, ऐसे वाई लेते हैं, हमारा स्टैंडर्ड प्रोसीजर है। ठीक है सर, बताओ भाई, बताओ भाई एक्स डायरेक्शन में, अरे बोलो भाई। अच्छा हाँ बताओ, एक्स डायरेक्शन में इनिशियल रफ्तार टेन रूट टू का फोर्टी फाइव डिग्री पे component ten, acceleration in x sir वो तो zero, initial velocity in y again plus ten, ऊपर ऊपर पॉजिटिव लेंगे ना, हाँ सर, अच्छा, acceleration in y sir minus ten, वो तो टेन ही रहेगा ना, माइनस टेन, वो तो भाई acceleration ड्यू टू ग्रेविटी है, वो चेंज होने वाला नहीं है। हाँ सर सही जा रहे हो सर, सही जा रहे हो, वाई डायरेक्शन में प्लस टेन। ओके सर, अब मुझे बताओ, सबसे पहले अगर तुम्हें time of flight निकालनी है तो मुझे एक चीज बताओ, जब आप टकराए उस समय पर आपको डिस्प्लेसमेंट इन वाई डायरेक्शन पता है कितना, minus forty. So S Y equal to U Y T plus half of A Y T square. हाँ सर, बात तो सर आपकी सही है सर, सही लग रहा है क्या? हाँ सर, हाँ सर, सही से आना चाहिए मेरे हिसाब से, देखते हैं चलो, अच्छी बात है सर। अच्छा अच्छा, आप क्या करें, एस वाई कितना, minus forty, initial velocity in Y direction कितनी, ten, time period T, acceleration in Y is minus ten, तो minus half of ten into T square, zero zero zero. ठीक है सर, अच्छा लग रहा है, ध्यान से देखो। अब देखो इधर टू ले आए तो माइनस एट इक्वल टू, देखो तुम्हारे सामने रट नहीं रखा, तुम्हारे सामने करना गड़बड़ नहीं हो जाए, माइनस टी स्क्वायर, सही लग रहा है क्या? माइनस प्लस सब सही चल रहा है, हाँ सर। तो T square minus two T minus eight equal to zero. ओ हो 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 हो, बोलो सही है क्या? हाँ सर। तो इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या, T square minus four T plus two T minus eight equal to zero, बिल्कुल सही। तो टी कॉमन ले लो तो टी माइनस फोर, और इधर फिर टू कॉमन ले लो तो टी माइनस फोर, अरे हाँ, तो टी प्लस टू और टी माइनस फोर, दो सॉल्यूशन आए, बिल्कुल सही। T minus two not possible, time negative का कोई मतलब नहीं है, हालांकि इसमें प्रेडिक्ट करा जा सकता है, छोड़ो। टी की वैल्यू चार सेकेंड, अरे वाह सर, टी की वैल्यू कितनी आई, चार सेकेंड। मैंने थोड़ी देर सोचा था ना कि डेटा अच्छा है, मैंने डेटा अच्छा इसलिए कि भाई क्वालिटी से अच्छा सॉल्यूशन आ गया, नहीं आता तो minus B plus minus under root B square minus four A C upon two A लगा देते। डरने की आवश्यकता नहीं है, वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने का तरीका है, घबराना नहीं है बिल्कुल। हाँ टी इक्वल टू चार सेकंड आ गया। अरे वाह सर, लो आंसर आ गया। आया कि नहीं आया? लो भैया time of flight आ गई। अब कोई पूछ ले भैया range क्या है, range लो सर, range क्या है बताओ। आर, क्या आर वास्तविकता में है you x into time period? क्यों? क्योंकि भैया एक्स में रफ्तार चेंज नहीं हो रही, एक्स में रफ्तार चेंज नहीं हो रही, तो u x into T, u x कितना दस, टाइम कितना चार, आंसर कितना चालीस मीटर। लो भैया नया सवाल नया सॉल्यूशन लेटेस्ट आपके लिए। अब कॉन्फिडेंस क्या लाना, क्या ये सवाल मेरा डर का था? नहीं, अभी बनाया। अच्छा सर अभी बनाया तो अब क्या करें? क्या तुम भी ऐसे बहुत सारे, कुछ भी नहीं ना, कुछ भी सवाल लो फेंक दो ऊपर कर लो, कुछ भी पूछ आ जाएगा। करना वही, एक्स में अलग तोड़ो, वाई में अलग तोड़ो, बेसिक से चलो। ओ हो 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 हो। अच्छा तुम्हें ना माइनस टू की फीलिंग कराओ, माइनस टू क्या है? तुम अगर ध्यान से देखो ना, तो अगर इस projectile को यहां से फेंका जाता ना पीछे से, तो यहां से लेकर यहां तक का टाइम ये टू सेकेंड होता और ये फोर सेकेंड है। अच्छा, पर वो माइनस का कोई सिग्निफिकेंस नहीं है। आप सोचो कि अगर ये कहानी ऐसे पीछे से आ रही होती, ओ हो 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 हो, क्या छोड़ो उसको। तुम्हें टाइम अगर सवाल सही से सॉल्व कराए तुमने तो दो रूट आएंगे, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। ओ हो हो, हमें कौन सा लेना होगा? पॉजिटिव वाला। हम तो पॉजिटिव आदमी, टाइम नेगेटिव कैसे होगा? बोलो यस और नो। हाँ सर। अब तुम खुद सोचो कि अगर यही सवाल, ध्यान से सुनना, अगर यही सवाल मैं ऐसा देता, होमवर्क लिखो, तुम करोगे, मैं नहीं बता रहा। अगर ऐसे करता तो क्या तुम सवाल कर सकते थे? कैसे? मैं फिर से इसको चालीस मीटर लेता, ओके सर, अब पर पत्थर को ऐसे फेंकता, देखो फोर्टी फाइव, ये फोर्टी फाइव की जगह मैं कुछ भी एंगल ले सकता हूं, मैंने ऐसे लिया ten root two metre per second. तुम्हें फिर से time of flight बतानी है और range बतानी है, और ये होमवर्क है, और किसी से पूछोगे नहीं तो कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि भैया टावर से horizontal फेंको, ऊपर फेंको, नीचे फेंको, मुझे कोई टेंशन नहीं है, मुझे कोई टेंशन नहीं है, मैं सवाल कर सकता हूं। अरे यस और नो, और ये खुद करोगे तुम? अरे पक्का? हाँ सर, बिल्कुल करेंगे सर, बिल्कुल नहीं शर्माएंगे सर, घबराओ मत सर, ओके। बोलो समझ आया? तो भैया horizontal वाला समझा दिया, ऊपर वाला सवाल करा दिया, नीचे वाला तुम करोगे, सब मैं ही थोड़ी करूंगा, है कि नहीं? कर लोगे क्या? अरे पक्का? हाँ कि ना? हाँ सर, चलो भाई उतार लो। तो गड़बड़ नहीं करनी है, शर्माना नहीं है, जिसने की शर्म उसके आए नंबर कम। ओके सर, हम तो नहीं कर रहे शर्म वरम, पक्के से? Yes sir.
तो भैया अपना horizontal projectile हो गया, चार सेकंड हो गया, ये हो गया, वो हो गया, समझ भी आ गया। ओके सर, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। लो भाई ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ठीक है ठीक है ठीक है, ओके। हम्म, आगे बढ़ जाऊं, अरे आगे बढ़ जाऊं। क्या projectile यानी कि पत्थर अगर टावर से फेंका जाएगा, क्या सवाल कर लोगे? हाँ सर, इक्के दुक्के सवाल आगे और कराऊंगा, बाकी आपको और अलग से भी कराए जाएंगे। ठीक है सर, बहुत बढ़िया हो गया सर, ये तो समझ गए हम सब। ओहो हो हो, अब सुन, अभी तक हमने क्या करा, ग्राउंड टू ग्राउंड projectile देखा, अच्छा, टावर से भी projectile देखा, अच्छा। अब मैं कह रहा हूं तू है ना पहाड़ के नीचे खड़ा हो जा, अब पत्थर फेंकने की आदत तो तेरी है ही, है कि नहीं? अब तू पत्थर फेंक रहा है ट्रक, तो दो उसमें केस, पहाड़ के नीचे खड़े होकर पहाड़ पे पत्थर फेंके ट्रक, या पहाड़ के ऊपर खड़े होकर पत्थर फेंके नीचे ट्रक। इन दोनों केस को समझते हैं, कोई नई कहानी नहीं, जो सीखा है वही है, पर इन सवालों को थोड़ा आसान करने के लिए एक चीज में थोड़ा सा अगर बदलाव करोगे तो सवाल और आसानी से होंगे। कैसे वो मैं अभी बताऊंगा, एक सवाल भी लेके आपको करा दूंगा। ठीक है सर, आ जाओ सर, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत मजा आया, वाह वाह, आ जाओ। <clears throat> इरेज, अच्छा ठीक है, आ जाओ। बोलो पक्का? सर। देखो भाई ये वाला case, projectile on an inclined plane, हमने ऐसे फेंका, ध्यान से सुनना, ये इंक्लाइंड प्लेन है जिसका एंगल कितना है, अल्फा। कोई फॉर्मूला नहीं रटना, किताबों में फॉर्मूले होते हैं, बेसिक से समझना, फील करना। इंक्लाइन का एंगल कितना है, अल्फा। थीटा कहां से एंगल है, ध्यान दो, कई किताबों में ग्राउंड से दिया होता है, हमने इंक्लाइंड से लिया है। कहां से लिया है, इंक्लाइंड से। इंक्लाइंड से एंगल है theta. Theta is the angle of projection not from ground right now, now it is the angle of projection from incline. अब हमने पत्थर को यू से फेंका। तुम पहले एक बात समझो, इससे डरो मत। मान लीजिए कि आप कोई भी projectile ऐसे फेंकते हो तो वो ऐसे ही जाता है, बिल्कुल जाता है। अब तुम इतना सा समझ, projectile ही तो करता है, हवा में जाए बात तो projectile ही है, उसके बीच में पहाड़ आ जाए इसमें उसकी क्या गलती। आप तो ऐसे समझो, पहले फील करो। हालांकि इसको करने के लिए अपन तरीका थोड़ा दूसरा रखेंगे ऐसे projectile के। मैं आपसे कहता हूं कि अगर सोचो, अगर ऐसे कोई इंक्लाइंड आ जाए ऐसे अल्फा और ये थीटा, तो ये पाथ तो वैसा ही रहेगा ना यहां तक टकराने से पहले, जैसे वो हवा में रहता तो ये नॉर्मल projectile ही है, पर बीच में ऐसे समझो सीधी दीवार नहीं टेढ़ी दीवार लगा दी ऐसे, तो बीच में टकरा गया उससे, तो उसे projectile ऑन इंक्लाइंड प्लेन बोल दिया। उस पर कहां टकराएगा, कितनी देर बाद टकराएगा, ये सवाल तो सबसे बेसिक होते हैं। इनको सॉल्व करने के लिए अपन एक छोटी सी ट्रिक अपनाएंगे। हालांकि अपन नॉर्मल कोई को बोले सर मैं तो वैसे ही करूंगा एक्स वाई कोऑर्डिनेट निकाल के, तो कर ले भाई, कोई समस्या नहीं, कर सकता है, जो पढ़ाया जा चुका है उससे कर सकते हो, बट वो थोड़ा सा लंबा जा सकता है। तो अपन थोड़ा सा ऐसे सीखेंगे ताकि अपन चीजों को आसान कर पाए। क्या कर पाए? आसान। मैं इस कहानी को आसानी से समझाने के लिए आपको एक डेटा भी साथ में ले लेता हूं ताकि आप दोनों बातों को आसानी से कर पाओ। आप ये समझ पाओ कि फॉर्मूले रटने की जरूरत नहीं है, इतना थीटा और अल्फा से डरने की जरूरत नहीं है। अच्छा सर, आसानी से आंसर आ सकते हैं। जैसे मैं आपको पैरेलली एक डेटा वाला सवाल ले लेता हूँ, एक एग्जाम्पल, उससे आपको ये कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि हाँ यार सवाल तो आसानी होते हैं। मान लेते हैं कि इसमें अल्फा की वैल्यू 37 डिग्री है और मैं तो कह रहा हूँ थीटा की वैल्यू भी 37 डिग्री है। अच्छी बात है, ये एक एग्जाम्पल ले लेता हूँ, यहाँ पे थीटा अल्फा सब ले लेते हैं। इसमें करने की शॉर्ट ट्रिक क्या है, इधर देखें ध्यान से, एग्जाम्पल भी साथ साथ चलता जाएगा ताकि आपको अच्छा लगता जाएगा कि हाँ यार अपने को डरने की, घबराने की, शर्माने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। अच्छा सर, जहां से फेंकते हैं उसे क्या लेते हैं भैया, थंब रूल ओरिजिन। अच्छा अब इसमें क्या करें, अभी तक जहां से हम फेंकते थे वहां से ओरिजिन लेते थे, वो तो यहां पे भी कर रहे हैं। अब थोड़ा सा अच्छा से सवाल को आसानी से करने के लिए क्या करो, आप पहले एक्स और वाई ऐसे लेते थे ना, हाँ सर ऐसे लेते थे बिल्कुल। एक्स और वाई आपस में 90 डिग्री होते हैं, हाँ। अच्छा ऐसा तो कोई रूल नहीं कि एक्स को ऐसे लेना है वाई को ऐसे लेना है, 90 डिग्री पे होंगे बिल्कुल सही। हम एक्स और वाई को अब ऐसे ले लेंगे, मतलब जो इंक्लाइंड है ना उसके अलोंग ऐसे एक्स ले लो, ये एक्स, अच्छा ओके, और इसके परपेंडिकुलर ऐसे वाई ले लो, ओके ठीक है सर, ऐसे क्या ले लिया, वाई, अच्छा ठीक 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 ठीक। अब ध्यान से सुन, ऐसे क्या ले लिया, वाई, ठीक है सर, ये 90 डिग्री दोनों का, कंफ्यूज तो नहीं हो रहे? नहीं सर। अब मुझे एक चीज बताओ, एक्स और वाई अब ऐसे ऐसे ले लिए, अब ध्यान सुनना जो कह रहा हूं, मुझे बताओ अगर एक्स डायरेक्शन में बात करी जाए, एक्स डायरेक्शन में और वाई में, दोनों में ही बात करते हैं अपन, हाँ सर बिल्कुल करते हैं। देखो थोड़ा सा अच्छे से बनाता हूं आपको अच्छा लगेगा, जैसे ये अपना एक्स, ठीक, ये अपना X direction. Initial velocity in X direction क्या है बोलो, initial velocity in X direction क्या है, u cos theta, ध्यान दो, अरे हाँ सर u cos theta बिल्कुल सही। अच्छा ऐसे ही वाई डायरेक्शन में अगर देखें तो ध्यान से सुनना, वाई डायरेक्शन में अगर देखें तो initial velocity in Y direction क्या है, initial velocity in Y direction क्या है सर, कितनी है बोलो भाई, वाई डायरेक्शन में सर यू वाई है u sine theta, कितनी, u sine theta, ओ हो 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 हो। अच्छा मैं डेटा ले लेता हूं, यहां पे यू को 50 ले लेता हूं, यहां पे भी लिखते चलो ताकि तुम्हें अच्छा लगे कि यहाँ छोटा सा हो जाता है। बोलो you x कितना sir, 50 cos 37, sir 40। What is U Y sir, 50 sine 37, sir 30।
Okay sir, got your point sir, okay ठीक। अच्छा अब थोड़ा जादुई बात, जादुई तो क्या अच्छी बात, देखो ध्यान से। Acceleration in x and acceleration in y. अच्छा acceleration वास्तविकता में किधर है हमारा? सर हमारा acceleration तो जब भी बॉल हवा में होगी सर नीचे होता है जी, यानी कि देखो तो ऐसे देखो तो जी तो नीचे है। एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस से देखो तो ये अल्फा, ओ हो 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 हो, ये 90 माइनस अल्फा, ये भी अल्फा। ओ माय गॉड, बात तो सर आपकी सही है। तुम अगर देखो तो एक्स एक्सिस की तरफ, अगर तुम बहुत ध्यान से देखो तो तुम्हें समझ में आएगा कि एक्स एक्सिस की तरफ जो जी है वो जी साइन अल्फा है नीचे की तरफ, और इधर है जी कॉस अल्फा। यानी कि अगर तुम एक्स एक्सिस की तरफ देखो तो एक्स एक्सिस ऊपर है, पर acceleration in x direction, अरे अब जो ओरिजिनल acceleration जी है उसके दो कंपोनेंट हो गए, क्यों? क्योंकि हमने एक्स और वाई में अलग अलग लिए। अच्छा डरना नहीं है, है ये पुराना ही projectile, पर क्योंकि इंक्लाइन पे पढ़ रहे हैं थोड़ा अलग तरीके से पढ़ रहे हैं ताकि रेंज time of flight आसानी से निकाल पाए। ओके सर, मैं फिर कह रहा हूं इसकी जो प्रूफ वाली कहानी है ना वो ज्यादा लंबी है, पर जब ओरिजिनलिटी में सॉल्व करेंगे तो भी देखना आसानी से दिखाई देगा तुमको। अच्छा पहले बताओ एक्स डायरेक्शन में कितना acceleration है? Sir minus g sine alpha, confuse मत होना, फिर कह रहा हूं रटना नहीं है फील करना है। माइनस जी है साइन अल्फा, यहां पे बोलो एक्स एक्सिस में माइनस जी साइन अल्फा यानी कि माइनस टेन साइन थर्टी सेवन यानी कि माइनस सिक्स। ओ हो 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 हो, हाँ सर बात तो सर आपकी सही चली। मैं साथ साथ सवाल भी करा रहा हूं ताकि आपको लगे हाँ आसानी से हो जाता है। वाई डायरेक्शन में, अरे वाई डायरेक्शन में कितना सर? वाई डायरेक्शन में इधर बोलो, वाई डायरेक्शन में जी कॉस अल्फा ऊपर ही है ना, मैंने कुछ गड़बड़ करी क्या? नहीं। वाई डायरेक्शन में कितना acceleration? Again minus g cos alpha. ओ हो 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 हो, कंफ्यूज नहीं होना, माइनस जी कॉस अल्फा नीचे, एक्स में भी नेगेटिव वाई में भी नेगेटिव। ओके सर अब क्या करें सर? कुछ मत करो, सुनो यहां पे देखो तो ए वाई को क्या लिखोगे? माइनस जी कॉस अल्फा, तो माइनस एट। ओके खैर आ जाओ, सवाल तो मैं फील करा रहा हूं तो एक छोटा सा हो जाएगा। ओ हो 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 हो, अब देखो इधर, अगर तुम ध्यान से देखो तो जब बॉल टकराई, जब बॉल टकराई तो वाई डायरेक्शन में क्या डिस्प्लेसमेंट था? अभी भी जीरो है, ध्यान से देख।
अ-, अरे अगर ध्यान दो तुमने एक्स एक्सिस ऐसे ली तो वाई में तो घूम के वापस वहीं आ गए सर, वाई तो इधर, वाई अब ऐसे घूम के ट्रrrr, इधर आ गए, वाई कितना है, एस वाई अभी भी जीरो है। जब टकराए, ओ हो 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 हो, उसी से तो time of flight आएगी। अच्छा एस एक्स, एस एक्स अभी भी range है, ये जो range होगी, ये range are जो अपने को निकालनी भी पड़ सकती है। ओके सर, बात तो सर आपकी बिल्कुल सही है, जोरदार है, मजेदार है, शानदार है, जबरदस्त है। अब क्या करें? कुछ मत करो, सुनते चलो, बढ़ते चलो, देखो रे भाई, सोचो रे भाई, वाह वाह रे भाई। वाई डायरेक्शन में, किसमें? वाई डायरेक्शन में क्या डिस्प्लेसमेंट जीरो है, तो फिर से वही एस वाई इक्वल टू, लंबा लंबा करके सिखा रहा हूं पर आपको डायरेक्ट समझ में आना चाहिए, plus half of A Y T square. S Y कितना? Zero, initial U Y T minus half of A Y T square. मैंने माइनस लगा लिया क्योंकि माइनस में ए वाई, थोड़ा सा कुछ सिखाने के लिए। टी ने टी को मार दिया, टाइम की वैल्यू आई two U Y by A Y. ऐसे अगर रटना है ना time of flight तो ऐसे रटो, याद करो टू you by जी। हाँ, time of flight क्या थी? टू you by जी। याद करो जब अपन, क्यों ऐसे रटाने के लिए बोल रहा हूँ, ध्यान सुनना, और ये मैग्नीट्यूड वाइज है। याद करो जब अपने projectile को यू से ऊपर फेंका था, ऐसे ऊपर, तो यू से फेंका था, time of flight क्या थी? टू you by जी, याद करो। हाँ, फिर याद करो जब ग्राउंड टू ग्राउंड projectile फेंका था तब क्या आया था? टू you Y by जी। अरे हाँ, अगर इंक्लाइंड में सोचो तो two U Y by A Y. ओ हो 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 हो, सही सोचो तो इसी फॉर्मूले के बाकी छोटे छोटे वर्जन है दोनों जो आपने पहले पढ़े थे, तो याद रहेगा आपको थोड़ा। ऐसे फॉर्मूले मत रटना कि two you sine theta upon g cos alpha, confuse हो जाओगे, ऐसे रटना नहीं है। अगर कुछ रटना है तो ऐसे रटो two U Y by A Y, magnitude है यू वाई और ए वाई दोनों। अच्छा, बात तो सर आपकी बिल्कुल सही है, डरना नहीं, ऐसे नहीं रटना टाइम पीरियड, किताबों में से रटने के लिए बोल देते हैं, बिल्कुल मत रटना ऐसे, नहीं तो कंफ्यूज हो जाएगा, कहाँ थीटा, कहाँ अल्फा, कहाँ ये, कहाँ वो, कंफ्यूज तो नहीं हो रहे हो? हाँ सर, रटना नहीं है। अगर रटना है तो ऐसे रटो two U Y by A Y, ये पहले से लिंक करता हुआ नजर आएगा आपको। हाँ, अब सोचो time of flight आ गई तो range निकालना कौन सी बड़ी बात है। अब देखो एस एक्स क्या है, एस एक्स क्या है, U X T plus half of A X T square. S x क्या होगा, ध्यान से देखो तो लिखा जाएगा, डरावना लिखना हो तो you cos theta into T minus half of G sine alpha into T square. T के लिए उठा के यहां से यहां डालो, एस एक्स कितना लंबा दिखेगा, कोई रटना थोड़ी है ऐसे। अब इधर सवाल में देख लो, सवाल में देख लो, देखो जैसे ही मैंने देखा ना आपको, ये तो मैंने ऐसे लिखा, आपको डायरेक्ट दिखाई देने लगता है सवाल करते वक्त। अच्छा ये चारों दिख गए डायरेक्ट। देखो कैसे time of flight क्या है sir, two U Y, two U Y मतलब टू इंटू तीस बाई ए वाई। ओ हो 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 हो, two U Y by A Y, A Y कितना है भाई, ए वाई है आठ। लो भाई ये चार से मर गया, ओके ये पंद्रह और ये सेवन पॉइंट फाइव सेकेंड। सही बोल रहा हूं क्या? अरे हाँ sir, seven point five second time of flight आ गई तुरंत। ओ हो हो, अब भैया कोई रेंज पूछ ले एस एक्स, तो एस एक्स क्या है सर, you एक्स यानी कि फोर्टी इंटू सेवन पॉइंट फाइव यानी कि फिफ्टीन बाई टू कर लो चाहो तो, ओहो थोड़ा आसान हो जाएगा, minus half of six into fifteen by two का होल स्क्वायर। ओ हो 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 हो, यही तो हुआ माइनस सिक्स। लो भाई अब सॉल्व वॉल्व कर लो, जो भी आंसर आएगा आ जाएगा। अभी टफ सवाल कहला है, पर अगर ध्यान से देखो तो ट्वेंटी इंटू फिफ्टीन तो ये हो गया टू फिफ्टीन या थर्टी, ये हो गया तीन सौ, हाँ माइनस ये हो गया अपना, इसने तीन ने तीन को मान लिया, दो सौ पच्चीस इंटू तीन, दो सौ पच्चीस इंटू तीन बटे चार। अब जो भी आंसर आ रहा है वो आ जाएगा, वो सॉल्व कर दूँ क्या पूरा, दो सौ पच्चीस इंटू तीन डिवाइड बाई चार, one sixty eight point seven five minus तीन सौ, ओके तो one thirty one point two five. देख लेना, कोई कैलकुलेशन में मिस्टेक नहीं करी हूं मैंने, कैलकुलेशन देख लेना बस। लो भैया टफ सवाल हो गया इतनी सी जगह में। बोलो ये राइट वाली कहानी रटनी चाहिए कि समझनी चाहिए? समझनी चाहिए। शॉर्ट ट्रिक क्या है, जहां से फेंको उसे ओरिजिन लो, अच्छा, और X direction along the inclined plane लो, ओके, और उसके परपेंडिकुलर वाई ले लो, और फिर U X A Y, U Y A Y, और कॉमन सेंस। अगर कुछ रटना है तो शॉर्ट ट्रिक क्या रटनी है, टी बराबर two U Y by A Y, T बराबर two U Y by A Y, बिल्कुल गड़बड़ नहीं करनी है। ओके सर, लो भाई एक सवाल करा दिया, कराया कि नहीं कराया? अब जो खूब सारे सवाल करा सकता हूं, उसमें क्या है, कैलकुलेशन तो मैंने कोई गड़बड़ तो नहीं करी, सही सा तो लग रहा है, चेक कर लो एक बार। Two U Y by A Y, हाँ सर, हाँ सर, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया। कुछ रट नहीं रखा, मैं फिर बोल रहा हूँ, तुम्हारे सामने बता रहा हूँ। अरे पक्का, अरे सोच लो, हाँ सर बिल्कुल सोच लिया सर, सही लग रहा है सर, शानदार सर, जबरदस्त सर। लो भाई अब सही बताऊं तो इसका एक और केस है, डाउन द इंक्लाइंड प्लेन। अरे यार डाउन फेंक लो, डाउन फेंकेंगे तो जहां से फेंकेंगे उसको ओरिजिन, फिर इंक्लाइन को एक्सिस ले लेंगे और वाई एक्सिस ले लेंगे, फिर से कहानी रिपीट करेंगे, फिर से एक सवाल बता दूंगा तुम्हें समझ आ जाएगा। आएगा कि नहीं आएगा? आएगा सर, अभी आ जाएगा, देखो ध्यान से सुनना। अच्छा हाँ देखो कराऊं पक्का, हाँ सर चलो इसे इरेज कर दूं, मतलब इरेज के अगले आगे चलते हैं ना, चलो डाउन द इंक्लाइन प्लेन कर। ये तो भैया हमारी कहानी हो गई, तो हमें समझ आ गया, ये सर हमें शानदार समझ आया, इसमें गड़बड़ नहीं करनी, पक्का? हाँ सर, ये तो हम सर समझ गए। Projectile inclined plane time two u sine theta by two u y by a y, हमने सब सीख लिया, हमने सारी कहानी सीख ली। वाई मैक्स, ये मैक्स, वो मैक्स, ओ हो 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 हो, ये वाई मैक्स ध्यान से देखो, इसने एक और चीज़ बता रखी है, हालांकि इसकी कोई रटने की जरूरत नहीं, ध्यान समझो। कोई वाई मैक्स पूछ ले आपसे, मुझे बताओ आप वाई की मैक्सिमम रफ्तार कब पहुंचोगे, जब क्या आपका वी वाई जीरो हो जाएगा? अरे हाँ सर, वी वाई जीरो कब होगा? जब अपन लिखेंगे v y square minus u y square बराबर two a y into y max. क्या मैं सही बोल रहा हूं? अब वी वाई हो गया जीरो, तो zero minus u y square equal to minus times two a y into y max. ये देखो वही लिखा हुआ है। और ये सही बताऊं, रटने की जरूरत नहीं है, याद करो एच मैक्स क्या होता था, U y square by two g, और यहां पे जी क्या होगा, ए वाई। रटना नहीं है, रटना नहीं है, बिल्कुल नहीं रटना है, एक सवाल के रूप में देख लो उसको, बस कॉमन सेंस काम करना चाहिए। अरे सब कुछ वही है, एक्स अलग देखो, वाई देखो, वाई मैक्स कब होगा, जब वी वाई जीरो, तो v y v square minus u square बराबर टू एस। ओहो, तो वी वाई में लगा दो, वी वाई जीरो कर दो, तो भाई सब एच वाई मैक्स आ गया। अरे हाँ सर, लो भाई, रटो मत, बिल्कुल नहीं रटना, गड़बड़ नहीं करनी। अच्छा सर, सही सर, आया कि नहीं आया? अरे हाँ कि ना? अरे सो मत, अरे जिसने की शर्म उसके आए नंबर कम, बोलो भाई। आ गया सर, आ गया। रेंज वेंज सब ये रटने की जरूरत नहीं है, रेंज मैं आपको पीछे सब सिखा चुका हूँ, रटना नहीं है बिल्कुल, ऐसे कुछ नहीं निकालना है बिल्कुल एकदम शर्मा। अब ये जो मैंने बोला है बस वो ऐसे दिमाग में सेट रखना है जैसे मैंने बताया था ये, ठीक है। कोई फॉर्मूला नहीं रटने, दिमाग चलाना है, कुछ नहीं लगेगा टाइम, कुछ रटना है तो two u y by a y, बस खत्म। और डायग्राम समझ में आना चाहिए, बेसिक दो बातें, जहां से फेंको ओरिजिन, एक्स एक्सेस, वाई एक्सेस, चलो भाई चालू हो जाओ, two u y by a y, okay got your point sir. ओ हो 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 हो, अब सुन, देख भाई, देखो, ओहो, अब क्या, projectile on an inclined plane top to bottom. सही बताऊं ये टाइम पास ही है, अगर तुम्हें मेरी बात ध्यान सुनी तो उल्टा तुम कर सकते हो खुद से। कैसे मैं बताता हूं, देखो डाउन द इंक्लाइन प्लेन, फिर मैं तो कह रहा हूं आप अपन एग्जाम्पल से ही करते हैं, इसको छोड़ो, एक एग्जाम्पल लेते हैं और उसको कॉमन सेंस से करते हैं, तुम्हें, तुम्हें कोई फॉर्मूला रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ध्यान से देखो, ये ऐसे, फिर से एंगल लेते हैं थर्टी सेवन डिग्री। मान लेते हैं कि भाई ध्यान से देखना, मान लेते हैं कि अपना जो पत्थर फेंका गया वो ऐसे फेंका गया, मान लो ऐसे फोर्टी फाइव डिग्री पे, ठीक है सर, इंक्लाइन प्लेन से टेन रूट टू से फेंका गया, ओके ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। ओ हो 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 हो, तुम फिर से ध्यान से देखो, क्या पूछेगा time of flight range, जहां से फेंको उसे क्या लो, ओरिजिन। तरीका सुने ध्यान से, अच्छी बात है सर। ऐसे लें अपनी एक्स एक्सिस, ऐसे लें अपनी वाई एक्सिस, ठीक, स्टैंडर्ड तरीके हैं, जिधर की तरफ फेंका उधर की तरफ एक्स एक्सिस ले लो, ये अपनी एक्स एक्सिस, ये अपनी वाई एक्सिस। अच्छा ऊपर मतलब एक्स एक्सिस थोड़ा आसान रहेगा, बस ऐसे ले लो। क्या ले सकते हो? हाँ सर ले सकते हैं, बिल्कुल गड़बड़ करने की, शर्माने की, घबराने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। ओके सर, तो इधर एक्स एक्सिस, इधर वाई एक्सिस, अच्छी बात भाई, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत मजा आया, वाह वाह। अब क्या करें, फिर से वही बात, कहानी वही चलेगी। You x कितना है बताओ, ten root two cos forty five यानी कि टेन, यू वाई कितना है फिर से टेन, अच्छा इधर टेन है, एक्सेलरेशन, ओके थोड़ा तेज बोल रहा हूँ क्योंकि अब अपन कर चुके हैं। ये थर्टी सेवन, ये फिफ्टी थ्री, ये भी थर्टी सेवन, ओके टेन का इधर कंपोनेंट कितना सिक्स, सॉरी इधर कितना एट, इधर कितना सिक्स, बिल्कुल सही। लो भाई अब बताओ ए एक्स कितना, अब तो ए एक्स उधर ही है जिधर जा रहे हैं तो छह, ए वाई कितना सर आठ। सही बताऊं तो इसमें भी time of flight वही आएगी two U Y by A Y, two U Y by A Y. फिर भी दोबारा बता देता हूं, ध्यान से देखो, टक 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 टक, फिर से वही बात, एस वाई कितना जीरो, अगर एस वाई जीरो तो जीरो बराबर ten into T, okay minus A Y minus है ना, माइनस आठ है, हाँ ए वाई माइनस आठ है, ध्यान देना। और ए एक्स इसमें अंतर है, ए एक्स पॉजिटिव है क्योंकि अपन एक्स डायरेक्शन पॉजिटिव ही लिए, अच्छा तो zero into ten into T minus half of eight into T square. ध्यान से देखो तो टी की वैल्यू क्या आई, two into ten by eight, ध्यान से देख two U Y by A Y, फिर से वही है, दोनों में यही रटना है इसलिए मैंने रटाया है उसको, ये तो मैंने पूरा सॉल्व करके बताया। ओ हो हो हो, कितना हुआ ये, ये फोर, ये ढाई सेकेंड, ओ हो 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 हो, खेला खत्म, खेला खत्म। टाइम पीरियड फिर से कितना, two U Y by A Y. Basic की बजाय सवाल से समझो, करना वही है, जहां से फेंका वो ओरिजिन, नीचे की तरफ एक्स एक्सिस, ऐसे वाई एक्सिस, चालू हो जाओ। Time of flight two U Y by A Y, ओ हो हो, सिर्फ इसमें एक्स डायरेक्शन में acceleration पॉजिटिव आ गया। अब क्या था range, लो भैया range क्या है, एस एक्स, एस एक्स क्या है, U X T plus half of A X T square. U X कितना टेन, time of flight कितनी पाँच बटे दो, two point five plus half of acceleration positive है सिक्स इंटू पाँच बटे दो का होल स्क्वायर।
ये हो गया पच्चीस, ओके, ये हो गया तीन, तीन इंटू पच्चीस बटे चार, ओ हो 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 हो, तो पिचहत्तर बटे चार कितना, एक minute, seventy five divided by four, ओहो कितना, eighteen point seven five plus twenty five, कितना आंसर आया, forty three point seven five. रट नहीं रखा, सब तुम्हारे सामने कर रहा हूं। लो भैया रेंज आ गई, time of flight आ गई। अब भाई साहब अब थोड़ा मैथमेटिक लगा लगा के इसको थोड़े और टफ कर सकते हैं, बट अगर बेसिक बात पूछ ले कोई कि भैया अगर projectile को इंक्लाइन से ऊपर फेंकना है तो क्या कर सकते हो? हाँ, अगर projectile को इंक्लाइन से नीचे फेंकना है क्या कर सकते हो? हाँ, थोड़ा सा तेज बताया मैंने पर समझ आया, आया कि नहीं आया? दिमाग चलाओ, ये चलाना पड़ेगा अगर सफलता चाहिए, अगर सिलेक्शन चाहिए। अब बोलो क्या डाउन द इंक्लाइन प्लेन सवाल आएगा, कर लोगे? आ, क्या कोई फॉर्मूला रटना है किताबों का? नहीं, कुछ रटना है तो two U Y by A Y, और जहां से फेंको वो ओरिजिन, ऊपर मतलब इंक्लाइन पे एक्स एक्सिस और उसके परपेंडिकुलर वाई एक्सिस, बाकी बेसिक। अच्छा, तोड़ तोड़ के सवाल करना आना चाहिए, गड़बड़ करने की जरूरत नहीं है। ओके सर, ओके सर, पक्का?